नमस्कार आप सभी को। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे भारतीय नागरिक सुरक्षा Sanhita में Section - 3 को। Section - 3 में Construction of references की बात की गई है। इसमें बताया गया है कि जो executive magistrate होते हैं और जो Judicial Magistrate होते हैं उनका क्या एरिया होता है, ठीक है, वो किन केसेस को हैंडल कर सकते हैं। मतलब कि जो Judicial Magistrate होता है और जो executive magistrate होता है उनके क्या क्या काम होते हैं, ठीक है। तो इस Section - 3 में सिंपली यही बताया गया है। तो चलिए इसमें जानते हैं Section - 3 का सबसेक्शन 1। जो सबसेक्शन 1 है, सबसेक्शन 1 यहाँ पर Judicial Magistrate के बारे में बताता है। Judicial Magistrate कौन होता है? Judicial Magistrate एक डिस्ट्रिक्ट में आपने देखा होगा सबसे ऊपर कौन होता है? सेशन Court होती है, जो Court में अपने डिसीजन देती है, ठीक है, सेशन Court होती है। और उसके नीचे कौन आते हैं? जो Magistrate होते हैं, Judicial Magistrate first class, second class हो गए, ठीक है। तो जो Judicial Magistrate होते हैं वो Judicial Magistrate first class होता है और एक Judicial Magistrate second class होता है। और जो इनका हेड ऊपर होता है उसको बोलते हैं हम सीजेएम, जिसको चीफ Judicial Magistrate हम बोलते हैं, ठीक है। तो जो सबसेक्शन 1 है, सबसेक्शन 1 यहाँ पर यह बताता है कि जो Judicial Magistrate है, Judicial Magistrate का यहाँ पर एक एरिया प्रेस्क्राइब किया जाता है, कितने एरिया तक उसकी पावर है उस केस को हैंडल करने की, और उसके पास कितनी पावर है किसी केस में पनिश करने की। यहाँ से Judicial Magistrate के पास पावर हो जाती है किसी केस को हैंडल करे, तो उसमें उसका एक जुडिश-, jurisdiction भी वहां पर प्रेस्क्राइब किया जाता है, कितने एरिया तक उसका jurisdiction है। सबसेक्शन 1 में सिंपली यही बताया गया है और कुछ नहीं है इसमें। Section - 3 में सबसेक्शन सेकंड, इसमें फंक्शन एक्सरसाइज करने की बात की गई है, मतलब कि जो फंक्शन होते हैं Magistrate के, जो Judicial Magistrate होता है और जो executive magistrate होता है, इन दोनों के इसमें फंक्शन बताया गया है कि क्या उनके क्या क्या फंक्शन होंगे। जो इसमें एक क्लोज इसमें बताती है जो कि इसमें Judicial Magistrate के पावर को एक्सरसाइज करने की बात की गई है। देखिए Judicial Magistrate के पास जब भी कोई केस आता है उसमें वो क्या कर सकता है, उसके अंदर inquiry करेगा। जैसे मैंने आपको, आपको पिछली वीडियो में भी बताया था, जब पुलिस रिपोर्ट, अ, दी जाती है Magistrate को तो Magistrate उसमें inquiry करता है कि वो जो पुलिस रिपोर्ट है वो ठीक है, उसमें चार्ज लगाना चाहिए या उसको, अ, उसको वहीं पे उसको क्लोज कर देना चाहिए, ठीक है। तो वो inquiry करता है उसमें। और जो केस का आगे trial चलता है, जो केस का trial चलेगा वो Judicial Magistrate के पास ही चलेगा, या फिर किसी को pen-, punishment देनी हो, किसी को penalty इंपोज करनी हो किसी के ऊपर, ठीक है, और या फिर किसी को custody में भेजना हो, किसी Court, मतलब कि किसी Court के पास उसकी, उसके अपने केस को trial को, जो उसके पास केस चल रहा है अपने उस केस को किसी और के पास, अ, भेज देना ताकि उसके पास उसका trial चल सके, ठीक है, मतलब कि अगर उसको लगता है कि इस जो ये केस है उस केस का trial किसी और Court के पास चलना चाहिए, तो वो उसके पास ये पावर होती है Judicial Magistrate के पास कि वो उस, उस केस को वहां पर भेज सके। ठीक है, देखिए जो क्लोज ए है, क्लोज ए में सिंपली ये बताया गया है Judicial Magistrate होता है उसके पास ये पावर होती है inquiry करने की, investigation के लिए बोलना पुलिस ऑफिसर्स को कि आप investigation आगे कीजिए, punishment देना, penalty देना, और हाँ इसमें evidence, evidence को कलेक्ट करने के लिए भी बोलती है। ठीक है, वो evidence को वहां पर इकट्ठा भी करती है, मतलब कि उसको बोल सकती है पुलिस ऑफिसर्स को, या फिर जो दूसरी पार्टी है, जो सिविल केस होते हैं, सिविल केसेस में जो भी कलेक्शन करने के लिए बोलती है evidence, जो भी वो Court को ठीक लगता है कि आप इस evidence को आप दीजिए। ठीक है, तो उस केस में ये Judicial Magistrate के पास पावर होती है, जो केस का पूरा trial होता है, ठीक है, तो वो Judicial Magistrate के पास चलता है। Section - 3 के सबसेक्शन 2 में क्लोज बी दिया हुआ है, उसमें executive magistrate की बात की गई है। executive magistrate के पास क्या, क्या पावर है? देखिए जो executive magistrate होता है उसके पास administrative पावर भी होती है और executive भी, मतलब कि वो जो executive magistrate होता है वो एग्जीक्यूटिवली और एडमिनिस्ट्रेटिवली वहां पर काम करता है। ठीक है, उसके पास पावर होती है कि वो licence को सस्पेंड कर सके, licence को कैंसिल कर सके, licence को ग्रांट कर सके। ये तो तीन licence से रिलेटेड हो गया, ग्रांट, सस्पेंड और कैंसिल। ठीक है, ये executive magistrate के पास पावर होती है। जो हमारी डिस्ट्रिक्ट Court में कौन होते हैं, एसडीएम, डीएम, ठीक है, ये इन्हीं के पास पावर दी, दी होती है एडमिनिस्ट्रेटिवली और एग्जीक्यूटिवली, जहां पर वो अपनी पावर को एक्सरसाइज करते हैं। और ये क्लोज बी में भी यहाँ पर यही बताया गया है कि उसकी क्या पावर रहेगी। licence से रिलेटेड मैंने आपको बताया था कैंसिल, ग्रांट और सस्पेंड करने की वहां पर licence को, और जो प्रोसिक्यूशन है उसको सैंक्शन करने की और विड्रॉ करने की, जो प्रोसिक्यूशन होते हैं, ठीक है, उनको वहां पर सैंक्शनिंग करने की और विड्रॉ करने की, ये वहां पर जो executive magistrate होते हैं जिनको हम एसडीएम, डीएम बोलते, बोल सकते हैं, तो उनके पास ये पावर होती है। तो क्लोज बी में सिंपली यहाँ पर executive magistrate की बात की गई है, जहां पर executive magistrate अपनी, अपनी पावर को यूज कर सकता है, जो जो मैंने आपको पॉइंट बताए हैं क्लोज बी में, ठीक है, जो आपको नीचे दिख भी रहा होगा जिसमें आप पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये बेरेक्ट लैंग्वेज में आपको साथ के साथ दिखा देता हूं, जिसमें आपको कोई कॉन्सेप्ट अगर क्लियर ना भी हो तो आप उसको पढ़ के देख सके। ठीक है, तो ये हमारा Section - 3 था जिसमें Construction of references की बात की गई है, जिसमें executive magistrate और Judicial Magistrate इन दोनों के बारे में बताया गया है, उनकी क्या-क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है काम करने की, कि उनके क्या-क्या फंक्शन है, वो अपने फंक्शन को कैसे एक्सरसाइज करे, कहाँ पर एक्सरसाइज करे। ठीक है, ये Section - 3 में सिंपली यही बताया गया। अगर आपको फिर भी वीडियो नहीं समझ में आ रही है तो एक बार फिर से इसको रिवाइंड करके सुनना, और पूरी वीडियो को सुनने के बाद उसके बाद आप क्या करिए, बेरेक्ट लैंग्वेज को ध्यान से पढ़िए, तभी आपको Section - 3 क्लियर होगा। ठीक है, आपको खुद समझ में आ जाएगा इस वीडियो को सुनने के बाद में, आपको बेरेक्ट लैंग्वेज पढ़-, पढ़ने के बाद। तो Section - 3 में हमने जान लिया है कि, कि Section - 3 में Construction of references का मतलब है क्या। तो मिलते हैं अब हम अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Okay bye.